देखो वो रहा भी तैखाने में जाने का रास्ता उसी तैखाने में मैंने अगोरी की किताब रखी है बस मुझे वो मिल जाए फिर मैं कायर और कच्छवे का वशीकरन तोड़ दूगी और फिर काले साई की लड़ने की लड़ाई में वो दोनों हमारे साथ होंगे अभी मन्यू मुझ बनाते हुए कहता है वो सब तो ठीक है डाइना पर तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए डाइना भी मुझ बनाते हुए कहती है क्या नहीं करना चाहिए था अभी मन्यू कहता है वही जो तुमने अभी किया डाइना डाइना अभी मन्यू को घूरते हुए कहती है क्या किया मैंने अभी मैंने तो कुछ भी नहीं किया बस तहखाने में जाने का रास्ता दिखाया अभी मन्यू डाइना की बात पर जोर देते हुए कहता है और तैखाने में जाने का रास्ता तुमने किस तरह दिखाया अभिमन्यू कुछ गुस्षे के साथ कहता है अपनी शक्तियों से तुम्हें इस तरह अपनी शक्तियों का उपयोग नहीं करना चाहिए डाइना तुम्हें पता है न उस काले साय से लड़ने के लिए हमें अभी औ मारा काम आसान हो जाए और हम और वक्त जाया ना करें इस मलबे को अपने हाथ से हटाने में एक तो मैंने तुम सब की मेहनत बचाई है उपर से तुम मुझे ही सुना रहे हो अभी मन्यू कहता है हाँ सुना रहा हूं डायना क्योंकि ये सब करने की कोई जरूरत नहीं थी डाय पता चलेगी अभी मन्यू कहता है तुम मुझे छोड़कर चले जाओगी तो मेरी जिन्दगी आसान हो जाएगी डायना डायना मूब बनाते हुवे कहती है वो तो वक्त बताएगा कि जिन्दगी जीना आसान होती है या फिर जिन्दगी जीना दुश्वार होती है अभी अभिमन्यू पलट कर कुछ कहता हूँ से पहले यूग उन दोनों के बीच में बोल पढ़ता है अगर तुम दोनों का बच्चों की तरह जगरना हो गया हो तो हम तेहकानी के अंदर चले डाइना या अभिमन्यू में से कोई कुछ नहीं कहता है दोनों चुप चाप तहखानी की तरफ अपने कदम बढ़ाने लग जाते हैं जब वो चारों तहखानी के अंदर पहुंचते हैं तो देखते हैं कि तहखाना कई सारे काले जादू तंत्रमंत्र के सामान से भरा हुआ था तहखाने के अंदर से एक अजीब से महक आ रही थी एक ऐसी महक जिसने सब को अपना हाथ अपनी नाग पर रखने के लिए मजबूर कर दिया था वो चारों तहखाने के जितने अंदर जाते जा रहे थे वो गंध भी बढ़ते जा रहे थी उस गंध में उनका सांस लेना तक मुश्किल हो रहा था योग अपनी नाग पर हाथ रखते हुए कहता है ये कैसी बद्बू है अभिमन्यू भी अपनी नाग पर हाथ रखते हुए कहता है पता नहीं योग बड़ी अजीब सी बद्बू है जैसे कोई चीज सर रही हो डाइना हैरानी के साथ कहती है जब आखरी बार में इस तहखाने में आई थी तब तो इसमें से ऐसी बद्बू नहीं आ रही थी पता नहीं अब क्या हो गया यामीनी अपने आसपास का सामान देखते हुए कहती है इस तहखाने में तो वाकई काला जादू तंत्र मंत्र करने का कई सारा सामान रखा हुआ है डाइना कहती है कैसे न रखा होगा यामीनी ये तहखाना उस अगोरी का जो है वो यहीं पर तो अपनी तंत्र मंत्र की क्रियाई करता था, वो तंत्र क्रियाओं का बादशाह था, अभी मन्यू डाइना से पूछता है, वो किताब तुमने कहां पर रखी है डाइना, डाइना हिचके चाते हुवे कहती है, वो किताब हमें ढूरनी होगी अभी, अभी को इतना वक्त हो गया है न कि मैं भूल गई कि मैंने वो किताब किस जगह पर रखी है, मुझे ये तो याद है कि वो किताब मैंने तहखाने में रखी थी, पर कहां पर ये मुझे याद नहीं है, अभिमन्यू डाइना को गुस्से के साथ घूरते हुए कहता है, तुम न डाइ जब योग उस संदूग के पास पहुचता है, तो वो बद्बू जो उसे आ रही थी, वो और तेज आने लग जाती है, जैसे बद्बू उसी संदूग के अंदर से आ रही हो, योग उस संदूग को देखते हुए कहता है, ये कैसा संदूग है, यामिनी योग के पास ही थी जिस कारण वो भी तुरंत उस संदूग के पास आ जाती है। डायना और अभिमन्यू तहखाने के अंदर ही किताब ढूंडने में लगे रहते हैं। युग तुरंत उस संदूग को खोल देता है। जैसे ही वो संदूग को खोलता है, बदबू और तेजी के साथ फैलने लग जाती है। और वो पूरी तरह श्योर हो जाता है कि वो बदबू उसी संदूग में से फैल रही थी। जब युग और यामिनी उस संदूग के अंदर जहांकते हैं तो उनकी आँखे खुली की खुली रह जाती है। संदूग के अंदर देखकर दोनों दंग रह गए थे। युग के चेहरे के एक्स्प्रेशन देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो कोई ऐसी चीज देख रहा हो जो उसने अपनी पूरी जिंदगी में पहली बार देखी हो। युग हैरानी के साथ कहता है ये क्या चीज है। उस संदूग के अंदर एक पुतला और दो पुतली रखी होई थी। वो एक पुतला और दो पुतली अपने आप सर रहे थे। तीनों पूरी तरह काले हो चुके थे। यामिनी उन पुतलों को देखते हुए कहती है, ये तो वो पुतले हैं जो तब बनाये जाते हैं जब किसी पर पुतली टोना करना हो। यूग यामिनी से पूछता है, ये पुतली टोना क्या होता है यामिनी? यामीनी कहती है योग बाबू पुतली टोना किसी इंसान पर तब किया जाता है जब हमें किसी को अपने हिसाब से चलाना हो या फिर उसे कोई दर्द, पीड़ा या नुकसान पहुचाना हो योग उन पुतलों को गौर से देखने लग जाता है और वो देखता है कि उनमें जो दो पुतली थी, उनके कपड़े औरतों की तरह थे एक पुतली के उपर छोटी सी साड़ी लिप्टी हुई थी और दूसरी पुतली ने सूट पहना हुआ था और जो पुतला था उसने आद्मियों की तरह पैंट शट पहने हुए थे योग एक और चीज नोटिस करता है और वो ये कि उस पुतले ने वैसे ही कपड़े पहने हुए थे जैसे सुदेश पहनता था और रही बाद उन दो पुतली की, तो वो पुतली जिसने साड़ी पहनी हुई थी, वो उसी तरह से साड़ी पहने थी जैसे उसकी बड़ी मम्मी जानकी पहनती थी, और जिस पुतली ने सूट पहना हुआ था, उसने भी वैसा ही सूट पहना हुआ था जैसा अमोधिता पहनती थी, उन तीनों पुतली-पुतले के चहरे भी कही न कहीं जान की अमोधिता और सुदेश ते मिल रहे थे। यूग उन पुतलों को हैरानी के साथ देखते हुए कहता है, ये पुतलियां तो मुझे बड़ी ममी और अमोधिता की तरह लग रहे हैं, और ये पुतला सुदेश मामा जी की, यूग इसके आगे कुछ कहता है, उससे पहले यामिनी बोल पड़ती है, ये उनी के पुतले हैं यूग बाबू, यूग हैरानी के साथ पूछता है, पर उनके पुतले किसने और क्यों बनाए होंगे? यामिनी कहती है, पता नहीं यूग बाबू, यामिनी ने इतना कहा ही था कि तभी उसके दिमाग में एक बात आती है और वो हडबड़ा हड के साथ बोल पड़ती है, र यूग बाबू, आपनो बहुत सीथे हैं, जरूरी थोड़ी ये पुतले रजनी ने इनको कोई कश्ट या नुकसान पहुचाने के लिए बनाए हो, किसी और मकसद से भी तो वो ये पुतले बना सकती है, आप ये बात कैसे भूल सकते हो कि उन्होंने ही तो पुतली टोना कर के विराट भया को ग्रेवियार्ट कोटी भेजा था, हविली के कागजातों पर अनुराग अंकल से साइन कराने के लिए, और आपको तो पता है न, वो एक सौधाइन थी, हो ना हो ये करामात भी उन्हीं कियोगी, यूग चुपी रहता है, पलट कर कुछ नहीं कहता है, पर देखिए, विराट भया वैसे ही कपड़े पहना करते थे न, यूग हर बड़ाहट के साथ हा में अपना सिर हिलाते हुए कहता है, हाँ यामिनी, विराट भया ऐसे ही कपड़े पहना करते थे, यामिनी फिर बोल पड़ती है, उन्होंने विराट भया का भी पुतला बनाया यूग यामिनी से पूचता है, फिर उनका पुतला कहां पर है यामिनी, इस संदूक में उनके बस ऐसे छोटे कपड़े ही क्यों है। यामिनी कहती है, उनके शरीर को तो मुक्ती मिल गई है युग बाबू, पर उनके पुतलों को नहीं मिली है, क्योंकि काले जादू का असर धीरे धीरे खत्म होता है। तो जब इनसान के शरीर का दासंसकार कर दिया जाता है, उसके बाद उसका पुतला धीरे धीरे अपने आप नश्ट होना शुरू हो जाता है। और जैसे ही काला जादू खत्म होता है, वो पुतला भी पूरी तरह नश्ट हो जाता है। यामिनी फिर अपने हाथ से संदूग की तरफ इशारा करते हुए कहती है। आप खुद देखे, कैसे ये पुतले अपने आप नश्ट हो रहे हैं, तभी तो इनके अंदर से इतनी गंदी बद्बु आ रहे हैं। युक संदूग के अंदर उन पुतलों को ही देखते रहता है, यामिनी से पलट कर कुछ नहीं कहता है। संदूग के तरफ इशारा करते हुए यामिनी खुद संदूग के अंदर देखी रही थी कि तभी उसे संदूग के अंदर एक और पुतला नजर आता है जो पूरी तरह तयार नहीं था। उसका बस चेहरा बना हुआ था। वो चेहरा यामिनी को जाना पहचाना लग रहा और अगले इपल यामिनी पूरी तरह शोर हो जाती है कि वो चेहरा किसका था। यामिनी वो पुतले का चेहरा योग को दिखाते हुए कहती है। ये देखिए योग बाबू रजनी ने आपका पुतला भी बनाने की कोशिश की है पर देखकर लगता है कि वो इसमें रहा है। जब योग उस पुतले का चेहरा देखता है तो उसके तो होशी उड़ जाते हैं। योग यामिनी की बात में हामी भरते हुए कहता है। हाँ यामिनी तुम बिलकुल ठीक बोल रही हो। ये चेहरा तो हूब हुँ मेरी तरह ही है। योग परिशान होते हुए कहता पर रजनी मामी मेरा पुतला बनाकर क्या करना चाहती थी? उन्हें मुझसे क्या काम? यामिनी कहती है, अब ये तो वही जानती थी युग बाबु की वो आपका पुतला बनाकर क्या करना चाहती थी? इसके पीछे उनका क्या मकसद था? यूग उस पुतले को वापस से संदूग के अंदर रखने लग जाता है जैसे यूग उस पुतले को संदूग के अंदर रखकर सीधा खड़ा होता है यामिनी हडबडाहड के साथ यूग से बोल पड़ती है युग बाबू शायद रजनी ने अमोधिता के लिए आपका पुतला बनाये हो युग हैरानी के साथ यामिनी से कहता है ये तुम क्या बोल रही हो यामिनी रजनी मामी मेरा पुतला अमोधिता के लिए भला क्यों बनाएगी यामिनी युग को एक टक देखते हुए धीरे से कहती है आपको अमोधिता के बारे में नहीं पता क्या युग बाबू युग तुरंथ यामिनी से बोल पड़ता है हाँ यामिनी मुझे पता है कि अमोधिता भी एक सौधाईन थी यामिनी कहती है मैं अमोधिता के सौधाइन होने के बारे में पता होने की बात नहीं कर रही थी युग जट से पूछता है, तो फिर किस बारे में बात कर रहे थी तुम यामिनी? यामिनी कहती है आपको नहीं पता क्या अमोधिता के दिल में आपके लिए क्या था यूग को चिरते हुए कहता है यामिनी तुम न ये पहिलियों में बाते करना बंद करो और सीधे सीधे बोलो क्या कहना चाहती हो यामिनी कहती है यूग बाबू मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि अमोधिता आपसे प्यार करती थी उसके दिल में आप बसे हुए थे यूग हैरानी के साथ यामिनी से कहता है ये तुम क्या बोल रही हो यामिनी अमोधिता मुझसे प्यार करती थी यामीनी हामी भरते हुए कहती है हाँ युग बाबू, अमोधिता आप से प्यार करती थी मैंने उसकी आँखों में आपके लिए बे इंतहा प्यार देखा था युग हैरानी के साथ कहता है पर वो मुझसे कैसे प्यार कर सकती है मैं उसका भाई लगता हूँ यामीनी कहती है युग बाबू, आप उसके सगे भाई थोड़ी है और ना ही दिलीप और अनुराग अंकल का कोई खून का रिष्टा था तो फिर आप उसके भाई कैसे लग सकते हैं युग खोई हुए अंदाज में कहता है अगर अमोधिता मुझसे प्यार करती थी तो उसने कभी मुझे ये बात बताई क्यों नहीं यामीनी पलट कर कहती है कैसे बताती युग बाबू आप उस वक्त मेरे प्यार में जो डूबे हुए थे और ये बात अमोधिता भी जानती थी शायद इसलिए उसने कभी आपको इस बारे में नहीं बताया कई बार जिंदगी में हम अपने प्यार का इजहारी नहीं कर पाते हैं और अपने प्यार को अपने साथ ही लेकर मर जाते हैं अमोधिता भी उनी में से थी यामिनी के ये बात कहने पर योग अमोधिता के बारे में सोचने लग जाता है अब उसके समझ में आने लग जाता है कि क्यों अमोधिता हमेशा उससे योग जी कहकर बात करती थी क्यों वो हमेशा उसकी इतनी केर करती थी क्योंकि उस केयर में भी एक प्यार था जिसे योग कभी समझ नहीं पाया यामीनी फिर योग से बोल पड़ती है अमोधिता आपसे सच में बहुत प्यार करती थी योग बाबू तभी तो आपके साथ सब्तम चक्र के पास चलने के लिए तयार हो गई थी योग खोई हुए अंदाज में कहता है काश अमोधिता ने मुझसे एक बार कहा हुता कि वो मुझसे प्यार करती है तो मैं उसे बता देता कि उसका और मेरा साथ इस जीवन में नहीं लिखा है और वो मेरे पीछे इस तरह अपनी जिंदगी बरबाद नहीं करती यामिनी कहती है, अमोधिता एक बहुत अच्छी लड़की थी योग बाबू, वो तो बस रजनी के कारण उसे सौधाइन बनना पड़ा, वरना शायद वो कभी सौधाइन नहीं बनती योग अमोधिता को याद करते हुए कहता है, उस रात अगर अमोधिता उस काले साई की शक्तियों से बने हुए जानवरों से नहीं लड़ती तो शायद हम कभी तारा को बचा ही नहीं पाते, मैं अमोधिता को कभी नहीं भूल पाऊंगा यामिनी, उसे हमेशा याद रखोंग यामिनी कहती है ये रही उसा घोरी की किताब आखिर ये मुझे मिली गई